हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया बहुत special recipe chicken liver omelette. इसे अगर आपने एक बार बना लिया ना तो लोग आपके दीवाने हो जाएंगे, दीवाने। इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैंने लिए हैं तीन अंडे। अब मैं इसमें सबसे पहले डालूंगा कटी हुई मिर्च एक चम्मच, कटी हुई धनिया की पत्तियां एक चम्मच। अब इसमें डालेंगे लाल मिर्च, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और किचन किंग मसाला डालेंगे। अगर आपके पास किचन किंग मसाला नहीं है तो गरम मसाला डालें और इसको अच्छे से फेंट लें। इसको अच्छे से फेंटना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इससे ये फ्लफ़ी बनता है। तो मैंने पैन रख दिया है और पैन में मैं अब ऑयल डाल रहा हूँ। जैसे ही मेरा ऑयल गर्म हो जाता है तो मैं इसमें डालूँगा प्याज। प्याज को मैंने किया है हाफ डाउन, इसे हाफ डाउन करें और अब इसमें डाल दें चिकन लीवर यानी कि मुर्गे की कलेजी, जिसको मैंने चाकू से बहुत बारीक बारीक काटा है। अगर आप चाकू से नहीं काट सकते इतना बारीक तो आप इसको पीस भी सकते हैं मिक्सी में। तो इस तरह से इसको पूरी तरह से पका लेना है। ध्यान रहे कलेजी आपकी कच्ची ना रहे। और इसके बाद इसमें डालेंगे अंडा जिसे हमने फेंटा था। अब अंडे को बनाने का बेहतरीन तरीका ये है कि इसे आप इसी तरह से सेट करें। इसे सेट करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो नीचे से ये जल जाएगा और इसका कलर भी बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो मैंने इसको कर लिया है, अब इसको मैं पलट रहा हूँ। इस तरह से प्लेट लें और इसको पलट दें। पलटने के बाद पैन को दोबारा से रखें, थोड़ा सा ऑयल डालें और ऑयल ब्रशिंग कर लें। ब्रशिंग करना बहुत ज़रूरी है। और अब इसमें omelet को डाल देंगे। तो omelet को बड़े आराम से इसमें डालें, बिल्कुल इसी तरह से। और इस तरह से दोस्तों अगर हम इसमें डालते हैं तो ये बढ़िया से कुक हो जाता है नीचे से। ये देखिए अब ये फ्लफ़ी होगा, इसको थोड़ा सा प्रेस करें। वाह भाई वाह, अब ये पक चुका है। तो इसको मैं दोबारा से फिर इसको निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से आपने निकालना है। अब एक बार थोड़ा सा हम इसको और डालेंगे, तो इस तरह से आप डालें दूसरी तरफ से। और ये देखिए बिल्कुल हमारा बनके तैयार है दोस्तों। थोड़ा सा इसको प्रेस करें, प्रेस करना बहुत ज़रूरी है, इससे ये फ्लफ़ी बनता है। तो चलिए Kaleji omelette बनके बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कितना शानदार ये बना है। इसको मैंने ले लिया है एक प्लेट में और दूर से दोस्तों देखने में तो ये पिज़्ज़ा लग रहा है, और यकीन मानिए ये पिज़्ज़े से भी टेस्टी है और हेल्दी है। तो चलिए इसकी कटिंग कर देते हैं जैसा हम पिज़्ज़ा काटते हैं। ये देखिए इस तरह से इसे काटिए और सर्व करें अपने बच्चों को, साथियों को। और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ, जिसको भी आप ये omelet खिलाएंगे वो आपको जीवन भर भूल ना पाएंगे, क्योंकि इतनी ही शानदार रेसिपी है ये। अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है, इसका मतलब है कि आप कुकिंग के शौकीन हैं, खाने के शौकीन हैं। तो मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ पूरा वीडियो देखने के लिए। अब इस वीडियो को शेयर भी कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं अब हर रोज़ इसमें कोई ना कोई न्यू रेसिपी डालने वाला हूँ।